अब हम चेक करते हैं कि resonating structure जो है वो कितने टाइप के होते हैं। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कितने टाइप के होते हैं बताओ, बताओ। दो टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं आइडेंटिकल और एक होते हैं नॉन आइडेंटिकल। आइडेंटिकल बोले तो क्या,
मतलब देखने से वो लग जाते हैं
देखने से क्या लगेगा कि एक जैसे हैं, लेकिन होते नहीं है।
Yes sir.
क्यों? जैसे बेंजीन, अब बेंजीन के दो आर एस हैं, बार बार हम बनाता हूं, बार बार हम बनाता हूं, ये दोनों एक जैसे हैं दिखने में, लेकिन है अलग अलग। क्यों?
Yes
क्योंकि इसमें पाई बॉन्ड की पोजीशन अलग है।
Yes sir. अलग अलग है।
तो ये ना ये स्ट्रक्चर सही है ना ये स्ट्रक्चर सही है। एक्चुअल में जो स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी को समझाता है वो तो ये है।
Yes sir.
ये तो क्या है, resonating structures हैं। क्या है?
Resonating structure.
resonating structures हैं। क्या है? resonating structures, आरएस हैं, या इनको हम क्या बोलते हैं, कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स हैं। क्या है?
Canonical.
Canonical structures हैं। लेकिन जो स्ट्रक्चर बन रहा है साइड में वो क्या है, आरएच है। What is RH? Resonance hybrid है, रेजोनेंस हाइब्रिड है।
Hybrid.
तो बच्चों ये स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करता है। अगर दोनों स्ट्रक्चर आइडेंटिकल हैं तो इसका कंट्रीब्यूशन और इसका कंट्रीब्यूशन बराबर बराबर होगा। 500 मॉलिक्यूल है तो 250 ये फॉर्म में रहेंगे, 250 ये फॉर्म में रहेंगे।
Yes.
इसीलिए आइडेंटिकल स्ट्रक्चर्स को क्या कहा जाता है, इक्वली कंट्रीब्यूटिंग। इक्वली क्या कहा जाता है, कंट्रीब्यूटिंग।
Contributing.
नहीं आया समझ में?
आया sir.
आ गया sir.
समझ में आया? दोनों का परसेंटेज बराबर बराबर बटना चाहिए, तो
Yes sir.
Yes sir.
उसको क्या बोलते हैं, इक्वली कंट्रीब्यूटिंग आइडेंटिकल, ठीक है, या इक्वली कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर्स। ये समझ में आया? ऐसे बहुत सारे बच्चों एग्जाम्पल्स हैं जिनमें इक्वली कंट्रीब्यूटिंग या आइडेंटिकल बनते हैं। जैसे कार्बोनेट आयन है, इसमें भी तो आइडेंटिकल बनेंगे। कैसे? ये भी आइडेंटिकल होगा।
हाँ, लेफ्ट
कैसे? ये भी आइडेंटिकल होगा। समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
तो ऑल आर आइडेंटिकल, लेकिन इसमें तीन है, तो 100 अगर मान लो 3000 होंगे तो 1000, 1000, 1000 बटेंगे।
Yes sir.
Yes sir.
समझ में आ रहा है?
Yes sir.
क्लियर है? जैसे कि बच्चों ये स्ट्रक्चर हमने कल बनाया भी था, बनाया था ना ये, इसके भी तीन बनेंगे,
हाँ। Yes sir. हाँ।
Yes sir.
लेकिन ये तीनों क्या होंगे, बराबर बराबर बटेंगे।
I
क्या बटेंगे?
बराबर।
बराबर बराबर।
बराबर बराबर बटेंगे। इनको इक्वली कंट्रीब्यूटिंग बोलते हैं या आइडेंटिकल बोलते हैं। टेक्निकल भाषा में थोड़ी सी बात करूं मैं, टेक्निकल भाषा यह है कि इसको हम ये बोलते हैं कि रेजोनेंस हाइब्रिड में इनका कंट्रीब्यूशन बराबर बराबर होता है।
Yes
इसका मतलब क्या हुआ, जो बॉन्ड ऑर्डर इसका रहेगा वही बॉन्ड ऑर्डर इसका रहेगा, वही बॉन्ड ऑर्डर इसका रहेगा। बॉन्ड ऑर्डर समझे?
Yes sir.
माथा के ऊपर से जा रहा है, देखेंगे मतलब जो प्रॉपर्टी इसकी होगी वही प्रॉपर्टी इसकी होगी, वही प्रॉपर्टी इसकी होगी, जो प्रॉपर्टी इस बॉन्ड की होगी वही प्रॉपर्टी इस बॉन्ड की होगी, वही प्रॉपर्टी इस बॉन्ड की होगी, क्योंकि सब क्या है, आइडेंटिकल आरएस है।
Yes.
नहीं आया इसमें क्लियर?
आया।
एक बार इसको लिखो, ऐसे स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं इक्वली कंट्रीब्यूटिंग या क्या बोलते हैं, आइडेंटिकल आरएस। ओके, तो ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम बोलते हैं आइडेंटिकल या इक्वली कंट्रीब्यूटिंग। इसमें परसेंटेज सबका बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट होता है क्योंकि सबकी एनर्जी बराबर है, सबकी स्टेबिलिटी बराबर है, सब में पाई बॉन्ड बराबर है, सब में सिग्मा बॉन्ड बराबर है, सब में सब कुछ बराबर है, ठीक है।
Yes
लेकिन बहुत सारे बच्चों ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो होते हैं नॉन आइडेंटिकल या अनइक्वली कंट्रीब्यूटिंग, नॉन आइडेंटिकल, या इनको क्या बोलेंगे हम, अनइक्वली,
Identity. Equally contributing.
अनइक्वली कंट्रीब्यूटिंग, मतलब इनका कंट्रीब्यूशन बराबर बराबर नहीं होगा।
Yes.
जो अनस्टेबल है उसका कम होगा, जो स्टेबल है उसका ज्यादा होगा। समझ रहे हो बात को?
Yes sir.
अब एक मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। कल हमने एक आरएस बनाया था, डबल बॉन्ड, हाँ बहुत सारे बनाए थे, लेकिन एक ये जरूर बनाया था हमने, डबल सिंगल डबल, समझाने के लिए सबसे पहले यही लिया था, और इसका आरएस हमने ये बनाया था,
Double comma.
ठीक है। अब आप देखो बच्चों, क्या ये दोनों सेम हैं?
No sir.
दोनों अलग-अलग हैं।
Yes.
ये आरएस में कोई चार्ज ही नहीं था, ये आरएस में चार्ज है, इस आरएस में दो पाई बॉन्ड थे, इसमें एक है। तो ऐसे स्ट्रक्चर्स क्या कहलाते हैं? Non identical.
Non identical.
क्या इन दोनों का कंट्रीब्यूशन बराबर होगा? नहीं। क्यों?
क्योंकि इक्वल है।
दोनों
क्योंकि बेटा ये ज्यादा स्टेबल होगा, इसमें चार्ज नहीं है, इसमें पाई बॉन्ड बिना मतलब आपने तोड़ दिया तो ये अनस्टेबल होगा। तो पता चला 100 मॉलिक्यूल में से 95 मॉलिक्यूल इस फॉर्म में है और 5 इस फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूल की एनर्जी डिस्ट्रीब्यूटेड होती है, कुछ की लो होती है, कुछ की बहुत हाई होती है। हाई एनर्जी मतलब लेस स्टेबिलिटी, लेस एनर्जी मतलब
हाँ। High stability.
High
मोर स्टेबिलिटी। तो ये क्या है? अनस्टेबल है, और अनस्टेबल मतलब हाई एनर्जी वाले मॉलिक्यूल होंगे। समझ में आया? तो 100 में से पता चला 95 इस फॉर्म में चले गए क्योंकि ये स्टेबल है, और 5% इस फॉर्म में चले जाएंगे क्योंकि ये क्या है?
Yes sir.
अनस्टेबल है, हाई एनर्जी वाले हैं ये।
Yes sir.
आया समझ में?
हाँ।
तो ऐसे स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी को अब कंपेयर करना अब चैलेंज हो गया। भाई यहां तो हमें टेंशन ही नहीं थी, सारे एक जैसे थे, सब बराबर सब बराबर सब बराबर। लेकिन यहां हमें टेंशन हो गई कि अब ये चेक करें कौन ज्यादा स्टेबल है कौन कम स्टेबल है। यस और नो?
Yes sir.
जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, कल हमने डिस्कस किया था और आज भी तो डिस्कस किए हैं बहुत सारे, आज वाले में से लेते हैं।
Yes sir.
इसमें देखो इसका आरएस हमने ये बनाया था, तो बचाओ, बताओ मुझे कि क्या ये दोनों सेम स्टेबिलिटी के हैं? नहीं है। दोनों आइडेंटिकल हैं? नहीं है। दोनों का कंट्रीब्यूशन इक्वल नहीं है।
नहीं है।
यस और नो?
Yes
तो
Yes sir.
sir.
अब चैलेंज क्या है?
Stability
कंपेयर करना।
हाँ।
जैसे मेरा एक, एक लास्ट क्वेश्चन हो रहा है, देखें आप लोग कितना समझे हैं। तो एक ये कंपाउंड मैंने लिया था कल, और एक ये कंपाउंड मैं आज आरएस बनाऊंगा, ठीक है। ये वाला जो लोन पेयर है ये डबल बॉन्ड के साथ double single lone pair resonance करेगा, तो इसका स्ट्रक्चर आरएस ये बनेगा,
Yes sir. N के साथ
ठीक है।
हाँ।
Yes.
और इसका जो आरएस है वो ये बनेगा। यस और नो?
यस।
अब बताओ इसको क्या बोले, आइडेंटिकल कि नॉन आइडेंटिकल?
नॉन है।
Identical है।
आइडेंटिकल है ये।
Yes sir.
क्यों? क्योंकि इसमें देखो पाई राइट में, इसमें लेफ्ट में, बाकी सब कुछ सेम है।
चार।
हाँ।
तो ये स्ट्रक्चर क्या है?
Yes sir. Identical.
आइडेंटिकल। और इस स्ट्रक्चर के बारे में क्या ख्याल है आपका?
Identical.
Non identical. तो अगर कोई ये पूछता है कि इन दोनों में कौन ज्यादा स्टेबल है, तो ये एक पागल क्वेश्चन है, क्योंकि इन दोनों की स्टेबिलिटी बराबर है।
दोनों अलग अलग कंपाउंड। Yes sir.
लेकिन अगर ये क्वेश्चन कोई पूछता है कि इन दोनों में से कौन ज्यादा स्टेबल है, तो उसका आंसर हमें देना है, वो हम पढ़ेंगे अभी।
Yes sir.
Yes sir.
आई बात समझ में?
Yes sir.
तो यही हमारा नेक्स्ट क्या है, टॉपिक है। लिखना चाहते हो
Yes.
Yes.
लिख लो इसको। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक आप लिखें, comparison of stability. Comparison
Of stability.
of stability किसके लिए? For
Structures.
non identical, for non identical RS. तो ऐसे स्ट्रक्चर्स के लिए हम कंपेयर करेंगे जो क्या है, नॉन आइडेंटिकल हैं, ठीक है, उनके लिए हम कंपेयर करेंगे, ठीक।
Yes sir.
तो बेटा सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे नंबर ऑफ पाई बॉन्ड। अगर ये नॉर्मल कंडीशंस है, aromatic non aromatic anti aromatic नहीं है, तो हम केवल पाई बॉन्ड पहले कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप काउंट करो पाई बॉन्ड, और वो स्ट्रक्चर जिसमें पाई बॉन्ड ज्यादा है वो ज्यादा स्टेबल होगा या जिसमें कम है वो स्टेबल होगा? बताओ, ज्यादा वाला।
ज़्यादा वाला।
तो stability is directly proportional to क्या, नंबर ऑफ क्या, पाई बॉन्ड्स।
Number of
Five point.
तो पाई बॉन्ड का नंबर बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। तो पाई बॉन्ड का नंबर अगर बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। इसका एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं, देखो ध्यान से। तो देखो हमारे पास एक कार्बोक्सिलिक एसिड है और इसका हमने क्या बनाया, एक आरएस ये बना लिया, अब बताओ इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा है?
ये जिसपे पाई बॉन्ड है,
जिसपे न्यू, जो न्यूट्रल
जिसमें पाई बॉन्ड ज्यादा है।
पाई बॉन्ड है।
इसमें एक पाई बॉन्ड है और इसमें राइट वाले में एक भी नहीं है, तो ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल ये बनाया हमने सी एच टू प्लस और ओ एच। अब बताओ इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा?
ये
बताओ,
डबल बॉन्ड
बी वाला।
लेफ्ट या राइट?
राइट,
राइट। क्यों?
डबल बॉन्ड
क्योंकि उसमें पाई बॉन्ड है।
क्योंकि इसमें एक एक्स्ट्रा पाई बॉन्ड, ये ज्यादा स्टेबल होगा। समझ में आया?
Yes sir.
जैसे कि मैंने ये बनाया और इससे मैं कंपेयर कर रहा हूं इसको। अब बताओ इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन सा है, ई और एफ में से?
नीचे वाला एफ डब दो डबल
एफ। क्यों? पाई बॉन्ड इसमें ज्यादा है। जब भी बॉन्ड बनता है तो हीट रिलीज होती है, रिलीज होती है हीट तो स्टेबिलिटी बढ़नी चाहिए। जिसकी एनर्जी कम हो गई वो मोर स्टेबल हो गया।
वो ज्यादा है।
तो पाई बॉन्ड जिसमें ज्यादा है उसमें हीट रिलीज हो चुकी है ज्यादा और उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है। ठीक है, करो जरा कॉपी। ओके, तो ये सबसे पहले हमें करना है नंबर ऑफ पाई बॉन्ड की काउंटिंग। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, अगर पाई बॉन्ड बराबर है तो आप ये चेक करो बच्चों कि किसमें सारे एटम्स का ऑक्टेट पूरा हो रहा है। सारे एटम्स का ऑक्टेट, आठ इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं। ठीक है, तो stability is proportional to, stability is proportional to complete octet,
Of each.
complete octet for क्या? मैक्सिमम एटम्स, ज्यादा से ज्यादा एटम्स का ऑक्टेट क्या होना चाहिए? कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, एक इसका एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, ध्यान दीजिए। तो ये हमारे पास एक बोरॉन है यहाँ पे, ठीक है, नेगेटिव चार्ज, इसका मैंने आरएस बनाया, कुछ ऐसा बन जाएगा। बताओ कौन ज्यादा स्टेबल है, लेफ्ट या राइट? देखो पाई बॉन्ड तो बराबर हो गए, पाई बॉन्ड से तो हम डिसाइड नहीं कर सकते,
नहीं।
किससे डिसाइड करें? इसमें तुम देख रहे हो बोरॉन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट ऑक्टेट।
नहीं है सर। राइट वाला मोर स्टेबल।
राइट वाला।
समझ रहे हो?
Yes.
छह ही इलेक्ट्रॉन है। और यहां पर हमने कंप्लीट कर दिया, आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, दो चार छह आठ।
Yes sir.
उसका तो एक्सपेंशन ऑफ ऑक्टेट था, क्लोरीन को छोड़ो, माइनस चार दोनों में सेम, एक माइनस उसमें आ रहा है, एक माइनस उसमें आ रहा है, पाई बॉन्ड दोनों में बराबर आ रहे हैं।
Yes sir.
Yes sir.
समझ में आया? तो कौन सा बेटा ज्यादा स्टेबल होगा, ए वाला या बी वाला?
Right side वाला।
B वाला।
बी वाला।
बी वाला, क्योंकि इसमें बोरोन का ऑक्टेट पूरा है, बोरोन का ऑक्टेट पूरा है। समझ गए? तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ध्यान रखना है। मैक्सिमम एटम्स का ऑक्टेट क्या होना चाहिए?
Complete.
कंप्लीट होना चाहिए। मैक्सिमम एटम्स का ऑक्टेट क्या होना चाहिए? कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इज, अगर इन दोनों से हम डिसाइड नहीं कर सकते, बाद में लिख लेना, तो हम थर्ड पॉइंट पर आते हैं कि अगर नया चार्ज डेवलपमेंट होता है, जैसे पहले था न्यूट्रल, आरएस बनाया तो नया चार्ज आ गया, तो न्यू चार्ज अगर बनता है तो स्टेबिलिटी कम हो जाती है, कम हो जाती है, कम हो जाती है।
Yes. Decrease
ठीक है, ऐसे कौन करता है? कम हो जाती, कम हो जाती है, अनुपम खेर करता है। तो stability is inversely proportional to क्या? New charge development, new charge development.
charge
तो नया चार्ज अगर बनेगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। ठीक है, एक मिनट रुको, इसका भी एक एग्जांपल अपन लेते हैं। अभी जो थोड़ी देर पहले मैंने लिखा था ना कार्बोक्सिलिक एसिड,
Yes sir.
Yes sir. C S
इसका मैंने एक आरएस और ये बना लिया, तो ये लोन पेयर को मैंने पाई बना लिया, ये यहां बना लिया। ठीक है, और ये भी एक इसका स्ट्रक्चर है, resonating structure है, रेजोनेंस।
Yes sir.
अब बताओ ये ज्यादा स्टेबल है कि ये ज्यादा स्टेबल है? बी, ए ज्यादा स्टेबल है।
बी वाला।
A वाला
क्यों?
हाँ, क्योंकि उसमें चार्ज।
चार्ज उसमें नहीं।
फोकट में चार्ज आ रहा है, चार्ज मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब एनर्जी, एनर्जी मतलब स्टेबिलिटी कम।
हाँ। Yes sir.
Yes sir.
तो बिना मतलब चार्ज आ जाए यह हो नहीं सकता, और अगर कहीं आ जाए तो उसकी स्टेबिलिटी कम कर देना। आंसर हमें लिखना, हमें क्या लेना देना, ये कौन से आपको स्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे।
Yes sir.
ठीक है, एग्जाम में तो सब छपा हुआ आता है, हमको तो करेक्ट आंसर तक पहुंचना है। ठीक है, जैसे एक और एग्जाम्पल लिखते हैं बच्चों, जैसे हमने लिया फिनॉल, तो फिनॉल का हमने आरएस बनाया, और आरएस हमने कल बनाया था ना, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ऑर्थोपेरा पे बढ़ाता है, प्लस एम ग्रुप वगैरह वगैरह, काफी सारी कहानी लिखी थी हमने।
Yes sir.
ये स्ट्रक्चर बन गया। अब बताओ कौन ज्यादा स्टेबल है, पी
वाला।
A P क्योंकि उसमें चार्ज
या क्यू? पी क्यों? न्यूट्रल है। क्यू क्या है? चार्ज्ड है। समझ गए? तो सबसे पहले क्या देखा हमने?
Yes sir.
पाई बॉन्ड, फिर क्या देखा हमने?
Pi bond.
ऑक्टेट, फिर क्या देखा हमने?
Octet.
न्यू चार्ज।
चार्ज वाला।
ठीक है, करो जरा कॉपी करो इसको। ओके, लिख लिया, कॉपी कर लिया। अब इनमें से भी अगर हम डिसाइड ना कर पाए, पाई बराबर हो, ऑक्टेट से भी नहीं कर पाए, चार्ज से भी नहीं कर पाए, तो फिर हम क्या देखते हैं बच्चों, हम ये देखते हैं कि ऑपोजिट चार्ज अगर है, एक प्लस एक माइनस, तो वो जितना पास आ जाए उतनी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, क्योंकि उनमें अट्रैक्शन होगा ना।
Yes sir.
और दो प्लस हैं, दो माइनस हैं, तो जितना दूर भाग जाए उतना अच्छा है।
Repel. Hmm.
समझ में आया? देखो इस बात को मैं समझाता हूं इस पॉइंट से। जैसे कि अगर हमारे पास ये फिनॉल मॉलिक्यूल है, इसका हमने बनाया आर एस, आर एस बनाया तो एक तो ऊपर आ गया प्लस चार्ज, यहां पर आ गया माइनस चार्ज। फिर हमने क्या किया, एक और आर एस बनाया, एक और आर एस बनाया तो ओ पर आ गया प्लस चार्ज और कार्बन पर आ गया माइनस चार्ज।
Yes sir.
अब बताओ ये तीनों में से पी में, क्यू में, आर में, अब बताओ ये तो मामा बॉय है
हाँ।
ये सबसे मोस्ट
क्योंकि ये तो सबसे ज्यादा स्टेबल है, जीरो चार्ज है, तीन पाई बॉन्ड है, स्टेबिलिटी पी की सबसे ज्यादा है।
ज़्यादा है।
क्यू और आर में बताओ,
Q Q.
Q
अब मैंने बता दिया आपको दोनों में तीन तीन पाई बॉन्ड है, चार्ज दोनों में है, तो ऑपोजिट चार्ज वाली कहानी यहां लग जाएगी,
yes
Yes sir.
ठीक है। तो स्टेबिलिटी कब बढ़ेगी? व्हेन
Charges four charges
ऑपोजिट चार्ज क्या है, क्लोज है,
are
ठीक है।
Yes.
yes
और कब बढ़ेगी? जब when like charge,
are away
like charge, like charge मतलब
same
Same.
इसको मैं प्लस लिखने की जगह चार्ज लिख देता हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे प्लस माइनस सोच लेंगे इसको। तो व्हेन ऑपोजिट चार्ज क्या है, क्लोज है, एक minute, when opposite charge close है तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी।
Yes sir.
yes sir
और जब लाइक चार्ज क्या है, सेपरेटेड है, सेपरेटेड मतलब अवे,
away away
तो भी स्टेबिलिटी बढ़ेगी।
increase
तो प्लस प्लस वाले दूर भाग जाओ, माइनस माइनस वाले दूर भाग जाओ, प्लस माइनस वाले पास में आ जाओ, स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए। तो इसमें बच्चों सबसे ज्यादा स्टेबल है पी, फिर क्यू, फिर आर, क्योंकि ये प्लस माइनस वाला दूर चला गया है।
Q R.
yes
आ रहा है समझ में?
Yes sir.
इजी है ना ये? तुम एक और एग्जाम्पल देखो, देखते हैं हम इसमें।
yes sir
जैसे हमने कल बहुत सारे स्ट्रक्चर पढ़े थे जिनमें प्लस एम लग रहा था, पढ़े थे ना,
Yes sir.
yes sir
तो उनमें ये एनिलीन का भी एग्जाम्पल पढ़ा था। कुछ स्ट्रक्चर मैंने बनाए थे, कुछ आपने बनाए थे, कुछ हमने डिस्कस किए थे, कुछ हवा में उड़ा दिए थे। तो ये हमने बनाया था एनिलीन का आरएस, यस और नो?
Yes sir.
yes sir
और ऐसे ही एक और बना लिया हमने, ये बना लिया, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कि इनमें से, ठीक है, अभिषेक, ऐश्वर्या और अमिताभ बच्चन, ठीक है, अभिषेक, ऐश्वर्या, अमिताभ बच्चन, सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है?
Aishwarya.
अभिषेक
ये अभिषेक, ऐश्वर्या, अमिताभ बच्चन। अब बताओ, तुमको तो गाना याद आ गया, कजरा अरे कजरा।
अभिषेक
ओके, तो सबसे ज्यादा स्टेबल है ए वन।
A one.
क्यों? क्योंकि न्यूट्रल है ये, और इन दोनों में चार्ज है, ऑपोजिट चार्ज पास पास में,
हाँ।
Yes sir.
और ये क्या है, दूर है।
Two.
तो ए टू, फिर क्या आ जाएगा ए थ्री।
Three.
आया समझ में? तो अभिषेक, ऐश्वर्या, अमिताभ बच्चन, ठीक है।
Yes sir.
ये कभी-कभी होता है, सोने लग जाते हैं ना लोग, जगाने के लिए ये सब बोलना पड़ता है हमको।
Yes sir.
ऐसा नहीं लगता कि सर आप फालतू बातें करते हैं, ऑफ कोर्स करते हैं, लेकिन चीज समझाने के लिए करते हैं, ठीक है।
ना।
करो इसको, कॉपी करो। ओके, थोड़ा सा फास्ट लिखेंगे। अच्छा, मुझे लगता है कि स्ट्रक्चर बनाने में टाइम तो लगता है, लेकिन एग्जाम में आपके बने हुए आएँगे, टेंशन मत लो, ठीक है। और जो हमारा वेटिंग टाइम होता है, जब आप कॉपी कर रहे होते हो, ये अपने आप एडिट कर ही देते हैं, तो वेटिंग टाइम बच्चों का खुद का होना चाहिए जो वीडियो लेक्चर से पढ़ते हैं, ठीक है। आगे बढ़े तो दिस इज अबाउट, ये दो चैलेंजिंग है, ये बहुत सिचुएशन इतनी चैलेंजिंग है, ऑनलाइन ऑफलाइन, ठीक है। ऑफलाइन की तरह आप पढ़ना चाहते हो, पढ़ना पड़ रहा है ऑनलाइन, तो ऑनलाइन में भी वैसा ही फील लेके पढ़ना बड़ा चैलेंजिंग है। यही तो बड़ा चैलेंज की है, घर में बैठे बैठे भी हम ऑफलाइन का मजा ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी प्रॉपर टाइम पे पॉज करना, प्रॉपर टाइम पे क्वेश्चन करना इंपॉर्टेंट है। कर सकते हो क्या आप लोग ऐसा?
बहुत मुश्किल
नहीं होता है,
एक साल तो वही किया है।
तो एक साल तो वही किया था। फर्स्ट पाई बॉन्ड काउंट करना है, second octet, third new charge अगर आएगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, फोर्थ ऑपोजिट चार्ज है तो पास में आ जाओ और लाइक चार्ज है तो दूर चले जाओ।
Eight.
Next fifth point is electronegativity factor. Electro क्या? नेगेटिविटी फैक्टर। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को आगे मैं शॉर्ट में ऐसे लिखूँगा ई एन, ठीक है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर ज्यादा है तो क्या ज्यादा स्टेबल होगा, माइनस की प्लस? जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है
Hmm.
तो वो इलेक्ट्रॉन को खींचता है अपनी तरफ, तो उस पर क्या ज्यादा स्टेबल होगा, माइनस चार्ज। और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव उस पर क्या ज्यादा स्टेबल होगा, प्लस चार्ज।
Plus charge.
तो माइनस चार्ज, माइनस चार्ज क्या होगा, More stable,
More stable.
Stable.
more stable on क्या, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव।
More electronic.
और plus charge more stable,
More
more stable on क्या,
less electronegative.
On less electronegative. Understood? इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है, एग्जामिनर की चॉइस का क्वेश्चन है, मतलब समझ रहे हो। जैसे मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से समझा पाऊँगा। देखो देखो बच्चों, ये हमने case two type of resonance इसमें बना देना है, डबल सिंगल लोन पेयर, ठीक है। अब तो आपको ये दिमाग में आ भी नहीं रहा हो कैसे बनाना है, आप तो फटाफट लिखते जा रहे होगे, ठीक है। हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि बनाना कैसे है। अब आपने ये बना लिया ओ नेगेटिव और एच। अब बताओ ज्यादा स्टेबल कौन सा है?
सेकंड वाला।
क्या हम फर्स्ट रूल से कर सकते हैं? पाई बराबर, ऑक्टेट दोनों में बराबर, ऑपोजिट चार्ज है ये नहीं, फिर ऑपोजिट
Yes.
चार्ज अलग।
चार्ज एक ही है तो क्लोज या दूर वाली बात भी नहीं लगेगी। तो लगेगा क्या?
Hmm.
एक
इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। यहां पे कार्बन पे नेगेटिव है, यहां पे ऑक्सीजन पे नेगेटिव है, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है
oxygen.
Oxygen.
बताओ बेटा? So this should be the order of electronegativity, F O N C,
Oxygen. F O N C.
ठीक है। तो ज्यादा स्टेबल इस पर ओ पर होगा, और अगर हम कंपेयर करें एक बीस है तो ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा?
ये
आ रहा है समझ में? तो ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर हो जाता है।
Yes sir.
क्लियर? कुछ क्वेश्चन मैं और देता हूं आपको, देखें थोड़ा सा आप कितना समझ पाए हैं। बोर तो नहीं हो रहे हो?
नहीं सर।
No sir.
ठीक है, तो ये मैंने ले लिया, इस बार कुछ अलग करते हैं। क्या नाम ले बताओ? रोहित शर्मा,
P T.
ठीक है, और विराट कोहली, और कोई बॉलर बताओ यार,
Bumrah.
बुमराह, ठीक है, रोहित शर्मा, विराट कोहली, बुमराह। अब बताओ तीनों में स्टेबिलिटी का ऑर्डर हो, बताओ। आईपीएल तो याद नहीं आ गया ना आपको?
सबसे ज़्यादा फिफ्थ नंबर में विराट कोहली।
सबसे वाला विराट कोहली, हाँ, क्योंकि इस पे देखो ओ पर नेगेटिव है और एन पर भी नेगेटिव है।
कार्बन ऑक्सीजन और
हाँ।
यहां देखो आप बुमराह में ओ पर नेगेटिव है, कार्बन पे नेगेटिव है।
कार्बन
यहां देखो आप कार्बन पर नेगेटिव और नाइट्रोजन पे नेगेटिव है।
नाइट्रोजन।
तो सबसे ज्यादा ये विराट
तो ये विराट विराट।
यस सर।
सबसे स्टेबल। फिर
रोहित शर्मा।
रोहित, क्यों
रोहित
क्योंकि
बेटा? यहां पे ओ पे नेगेटिव है
नहीं तो ये बुमराह।
ऑक्सीजन ऑक्सीजन पे नेगेटिव।
और यहां का नाइट्रोजन पे नेगेटिव है, कार्बन तो दोनों में माइनस है,
Yes sir.
बुमराह भी।
यस
तो क्या आ जाएगा? बुमराह, और फिर क्या आ जाएगा?
एंड then
रोहित शर्मा। आगे समझ में? कर सकते हैं कंपेयर इसका, लिखो।
Yes sir.
ओके, नेक्स्ट अपन देखते हैं कुछ और क्वेश्चंस, ये आप खुद से करो बच्चों। अरे ये कौन सा कलर आ गया यार, ये तो दिखेगा भी नहीं। ओके, ये क्वेश्चंस करो।
तो इनमें आपको स्टेबिलिटी को क्या करना है, कंपेयर, क्या करना है, कंपेयर।
Compare.
हो गया, सारे होते जा रहे हैं। अभी तो मैंने क्वेश्चन लिखे ही नहीं पूरे यार, ऐसे कौन बोलता है भाई। ये तो पक्का है कि क्वेश्चन देखते ही आप कर लोगे, लेकिन जो भी टाइम लगेगा वो इसको कॉपी करने में लगेगा। तो ऐसा नहीं कि स्क्रीनशॉट लिए और काम खत्म, ठीक है। नोटबुक में लिखो और देख के कर लोगे, क्योंकि इतना आपने पढ़ लिया है। करो इसको कॉपी। ओके, क्वेश्चन नंबर दिया ही नहीं, नंबर ही नहीं दिया है, ठीक है।
ए बी सबको ले लीजिए, सबको ए बी ले लीजिए।
तो क्या कह रहे हो, ए भी ले लेते हैं सबको, ओके, जो आप बोलो, जो आपकी आज्ञा। तो ये वाला हो जाएगा ज्यादा स्टेबल, समझ गए।
Yes sir.
More number of pi bond, pi bond से तो देख ही नहीं सकते इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से, तो ओ पर माइनस चार्ज ज्यादा स्टेबल है और एन पर माइनस चार्ज उतना स्टेबल नहीं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से।
Electronegative.
नेक्स्ट बताओ, ये बनाना ही मत,
A is more
ये carbon
P is more stable.
it is not possible, ये बनता ही नहीं है।
P
ओ पर प्लस है और कार्बन पर प्लस है, तुम साला बार बार माइनस के हिसाब से आंसर दे रहा होगा। ओ पर प्लस हो जाए ये हो नहीं सकता, कार्बन पे प्लस हो जाए ये फिर भी हो सकता है, तो ये ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि बात पॉजिटिव चार्ज की है, तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर तो प्लस चार्ज लेस स्टेबल होगा। नेक्स्ट बताओ,
B A
तो ये बताओ,
माइनस
nitrogen B वाला,
हम्म,
ये सी एच ये
बी वाला, बी वाला,
बी वाला कि ए वाला,
बी वाला
बी वाला मतलब राइट वाला।
हम्म बताओ, राखी या सावन?
राइट वाला।
सावन।
सावन।
सावन। क्यों? क्योंकि नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पर है, ठीक है, तो राखी लेस स्टेबल, सावन मोर स्टेबल।
मोर।
इसमें बताओ सल्फर या कार्बन? ए।
ए।
इसमें बताओ राखी या सावन?
राखी।
राखी।
राखी, क्योंकि सल्फर पे माइनस चार्ज ज्यादा स्टेबल है। बड़ा एटम भी है ना, एटम की साइज ज्यादा है तो उस पर नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। नेक्स्ट बताओ राखी या सावन?
क्लोरीन पे
सर सावन।
सावन क्यों?
क्योंकि इस पे न्यूट्रल है।
चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है।
इसमें न्यूट्रल हो गया। एक्चुअली बात न्यूट्रल होने की भी है और बात ऑक्टेट पूरा होने की भी है। यहां कार्बन का ऑक्टेट इनकम्प्लीट था और यहां कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट है,
यस।
कंप्लीट है।
तो किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा? सावन की।
सावन।
समझ गए?
यस।
नेक्स्ट बताओ,
नेक्स्ट।
ऑक्सीजन पे पॉजिटिव वाला नहीं होगा, मतलब पी
ऑक्सीजन हाँ पॉजिटिव।
पी। पी।
ऊपर प्लस चार्ज तो ठीक है, सबसे पहले हम देखता हूं डबल बॉन्ड, वो किसमें ज्यादा है?
डबल बॉन्ड।
क्यू में,
ये वही है। हाँ।
हम्म।
तो उससे हाँ करेंगे। पहले पाई बॉन्ड, फिर ऑक्टेट, फिर ओपोज, फिर चार्ज नया डेवलप होगा तो लेस स्टेबल, ऑपोजिट चार्ज पास में, लाइक चार्ज दूर, फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी।
फिर इलेक्ट्रोनेगेटिव।
समझ गए? नेक्स्ट बताओ बच्चों, ये भी हो गया होगा राखी या सावंत?
सावन।
सावंत, समझ गए? मोर पाई बॉन्ड।
यस सर।
क्लियर है? बढ़े आगे। ओके, नेक्स्ट अपन देखते हैं कितने रूल हो गए? पांच। छठा रूल हम देखते हैं, पांच हो गए ना बेटा,
कितने हुए सर?
हाँ पाँच हो गए sir.
पांच हो गए। छठा रूल देखते हैं हम कि जब भी कभी पॉजिटिव चार्ज या फ्री रेडिकल या माइनस आ जाते हैं, पॉजिटिव या फ्री रेडिकल या माइनस आ जाते हैं, तो हम इंडक्टिव से देखते हैं। इसमें ऑर्डर क्या होता है? 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री, और इसमें ऑर्डर क्या होता है?
Two degree, one degree.
1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री।
टू डिग्री।
याद है ना आपको?
Yes
तो इसमें थोड़ा सा आपको समझाने के लिए एक क्वेश्चन मैं देता हूं। जैसे कि ये आपके पास नेगेटिव चार्ज वाला आरएस और इसका हमने दूसरा आरएस बनाया जिसमें नेगेटिव चार्ज यहां आ गया। क्या आप किसी भी रूल से इसका आंसर दे सकते हो जो अब तक हमने पढ़े?
नहीं sir.
नहीं, पाई बराबर है, नेगेटिव एक ही है। लेकिन एक चीज जो है वो ये है कि ये नेगेटिव चार्ज है, मतलब कार्बन आयन है, और ये कार्बन आयन जो लेफ्ट वाला ये 3 डिग्री है और ये कार्बन आयन जो राइट वाला ये 1 डिग्री है, तो
हाँ।
One degree.
कौन सा बेटा ज्यादा स्टेबल होगा
One degree.
One degree is more stable.
बताओ? विराट कोहली या रोहित शर्मा?
Rohit Sharma.
रोहित शर्मा, ये जानते हो ना आप लोग, मोर स्टेबल हो जाएगा। समझ गए? एक और एग्जाम्पल देता हूं, ध्यान से देखना। एग्जाम्पल हमेशा व्हाइट में, बिकॉज येलो येलो इज <laughs> तो येलो येलो, ठीक है, एक अपन ने ये बना लिया और एक इसका आरएस में ये बना लेता हूं, ठीक है।
Red
अब मुझे बताओ बच्चों, विराट कोहली या रोहित शर्मा? बताओ।
Rohit Sharma.
Rohit Sharma.
अब उल्टा पड़ गया, कार्बोकेटायन की बात है, तो ये ग्रुप क्या लगाएगा इस पर? प्लस आई। ये ग्रुप क्या लगाएगा? प्लस आई। 3 डिग्री है और ये क्या था?
Yes sir.
1 डिग्री था, तो मोर स्टेबल ये हो जाएगा।
One degree.
नहीं आया था, ठीक है।
आया।
अब अगर बच्चों ये इससे भी डिसाइड नहीं होता है तो एक और पॉइंट है जिस पर एग्जामिनर आजकल क्वेश्चन ज्यादा ही पूछ रहा है, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी चर्चा करते हैं। एक ये स्ट्रक्चर मैंने दिया और एक ये दिया। थोड़ा सा सोचो कि क्या इन दोनों में आप स्टेबिलिटी कंपेयर कर सकते हो, और कर सकते हो तो करके बताओ, दोनों में करके बताओ, हाँ सोच के बताओ, बाकी कॉपी वॉपी बाद में कर लेना, पहले इसके बारे में सोचो।
एक मिनट सर। चार्ज।
रूल लगाते जाओ एक के बाद एक जो पढ़ाए हैं। ऑक्टेट तो दोनों में इनकम्प्लीट है, चार्ज दोनों में प्लस माइनस, दूरी भी बराबर है, नेगेटिव चार्ज भी कार्बन पे, पॉजिटिव भी कार्बन पर है।
Five. Electronegativity
इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कंपैरिजन
same है।
बताओ विराट कोहली या रोहित, बताओ
रोहित शर्मा जी होगा।
क्यों?
और दो बार बताया।
आपका फेवरेट है और आप
अच्छा मेरा फेवरेट वही है, हाँ ज्यादा अच्छे छक्के मारता है यार। वैसे विराट भी मेरा फेवरेट है, पर रोहित क्या है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी खेल जाता है कई बार। देखो मैं ये बोल रहा हूँ आंसर तुम्हारा सही है, बट यहाँ लोन पेयर है और यहाँ भी लोन पेयर है, तो ये रिपेल करेंगे, और यहाँ देखो लोन पेयर है, यहाँ प्लस है, तो इनमें अट्रैक्शन होगा।
पाँच पाँच रिपल्स। Yes sir. Attract. Yes sir.
बाकी कोई रूल से इसका आंसर नहीं आ सकता, समझ गए?
नहीं आ रहा।
तो कौन ज्यादा स्टेबल होगा?
Yes sir.
Rohit Sharma.
रोहित शर्मा। आ गया समझ में?
Yes
तो जहां aromatic, anti aromatic, non aromatic आएगा उसके बारे में अपन बाद में बातचीत करेंगे, बट ये रूल्स हैं जिससे हम स्टेबिलिटी कंपेयर कर सकते हैं resonating structures की।
Yes sir.
कर लीजिए इसको कॉपी, ठीक है?
yes sir.
थोड़े से क्वेश्चंस और कराए जाएं, अब तो
Yes
Yes sir.
कॉन्फिडेंस बढ़ गया आप लोगों का, सही करोगे मुझे पक्का विश्वास है।
yes sir.
ये फुल एंड फाइनल चल रहे हैं, इसके बाद नहीं कराऊंगा क्वेश्चन, मतलब इस टॉपिक पे नहीं कराऊंगा। तुमको क्या लगा?
Question भूल गए।
एक सर काय नहीं कराएंगे सर, फीस दिया है। एक डायलॉग था ना पुराना, बसंती और किसका, गब्बर सिंह, जानते हो क्या वो?
बस। Yes sir.
इन कुत्तों के सामने।
हाँ
तो ऐसे वो मतलब था ना वो, उसको क्या है, धर्मेंद्र को बांध देते हैं और उसको बोलते हैं बसंती को नाच, तब जब तक तेरे पैर चलेंगे तब तक ठीक है इसकी सांस चलेगी।
हाँ हाँ
तो एकदम धर्मेंद्र बोलता बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना। तो सो, मजा पूरा लेंगे। देखो जीवन में आए तो एक वो मूवी भी आई थी ना इन लोगों की, धर्मेंद्र एंड सन्स, अपने तो अपने होते हैं, गाना था उसमें, नहीं देखा था?
हाँ अपने
तो एक काम कर, मार गोली, वापस उसी पे आ जाओ, P Q R S, stability का कंपैरिजन करो,
P Q R S.
पी क्यू आर एस, ठीक है, स्टेबिलिटी का कंपैरिजन करो।
कई बार क्या है कि स्टूडेंट्स भी है ना बहुत एक्टिंग करते हैं। एक स्टूडेंट ऐसे फिसल गया तो सब उसकी तरफ देखने लगे, तो उसने ऐसे मतलब समझ रहे हो बचाने के लिए अपने आप, या दारते हमारी माँ है। <laughs> ओके, कैसा समझ रहे हो ना, कई बार अपने आप को बचाने के लिए भी कुछ करना पड़ता है। <laughs>
उसका भी टाइमिंग बहुत शानदार थी सर।
उसकी टाइमिंग बहुत शानदार थी, ये बात है, उसकी टाइमिंग बहुत शानदार थी।
याद आ गया।
ओके, तो वैसे भी इतनी निर्जीव सी चीजों में जिसमें आप समझ रहे हो ना दिमाग लगाना ही मुश्किल है, सोचना, तो ये सब बीच बीच में चीजें होनी बहुत जरूरी हैं, नहीं तो आप लोग बोलोगे सर क्या चाटते हो आप, दिमाग चाट गए,
हम्म। ये सब याद रहता है ऐसे करके।
इससे याद रहता है, हैं?
हाँ।
अच्छा अच्छा, पढ़ाई बच्चों को याद नहीं रहती है, डायलॉग याद रहते हैं टीचर्स के।
हाँ सर। टीचर्स को याद रहता है।
छोटू छोटू से क्वेश्चन है, छोटू छोटू से, ठीक है, इतने मोटू नहीं है,
छोटा।
लिखने में।
लिखने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है।
हाँ।
बहुत सारे बच्चे तो मान ही नहीं रहे होंगे यार, स्क्रीनशॉट ले, नोटबुक में चिपका लो स्क्रीनशॉट। ओके करो। अब बताओ बच्चों, कर पा रहे हो?
यस।
बस लिखने में टाइम लग रहा है, क्वेश्चन करने में तो नहीं लग रहा।
बहुत ज़्यादा। No sir.
नहीं लग रहा sir.
तो इसमें कौन हो जाएगा सबसे पहला?
P.
पी।
जी।
फिर बेटा क्यू और
Q.
कैसे?
एस, क्यू और एस तो बराबर है
वही।
Q और S same as it is.
तो दोनों डबल बॉन्ड का डबल बॉन्ड का अपोजिट
Same.
नहीं बेटा, एस आएगा पहले, फिर आएगा आपका क्यू,
सर नहीं।
Q एंड then R.
फिर आएगा आर।
क्यों?
सर ऐसे ही करें।
ऑपोजिट दूर चले गए ना, वो एक प्लस माइनस ऑपोजिट चार्ज है,
सर
Plus minus तो पास
तो सेम ही
वो तो वही।
आनी चाहिए
तो है।
तो ये इसलिए तो मैं ज्यादा स्टेबल लिखा हूं क्यू और एस, इसमें देखो दूर है ना,
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
हाँ।
और ये प्लेनर भी है, इसलिए अच्छा क्वेश्चन बन गया ये।
हाँ।
और इसमें तो खैर दूरस्थ होंगे क्योंकि प्लस माइनस दूर चले गए।
सेम ही डिस्टेंस है ना दोनों।
अच्छा सेम कैसे हो गया ये? सेम साइड में है, ये दूर दूर है।
और ये अलग है।
और
समझ गए? नेक्स्ट बता, नेक्स्ट बता, इसका नंबर डाल देता हूं मैं, अल्फा
Beta gamma.
Beta gamma.
Beta Gamma.
gamma.
अब बताओ सबसे ज्यादा स्टेबल
अल्फा सबसे
Alpha alpha.
अल्फा, फिर,
यस सर।
फिर
फिर
B
फिर बीटा, फिर
गामा, नहीं बीटा बीटा बीटा।
beta beta.
गामा, और दूर जा रहा है ना, प्लस माइनस
हाँ plus minus.
Yes sir.
दूर जा रहा है, ठीक है।
अल्फा बीटा गामा।
ये भी बहुत इजी है, ठीक है।
Yes
विराट कोहली, रोहित शर्मा, बुमराह, आंसर बताओ।
ये हो गए।
विराट सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर रोहित, फिर बुमराह,
Yes sir. Hmm.
yes
Yes sir.
ठीक है, ठीक है ना। कैसे डालता है बुमराह बॉलिंग? बुम, उसका एक और था, उसमें कार्टून टाइप बॉलिंग करता था, मुर-, मुरलीधरन, मुतर्रैया मुरलीधरन, ऐसे कर, अब ऐसे करके बॉलिंग करता था।
और टाइम पे बोला।
Okay okay, next third question तो इजी है, सबने कर लिया होगा।
yes sir.
Yes sir.
तो ए और बी में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? बी वाला।
B.
कोई डाउट?
No sir.
इसमें अल्फा और बीटा में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? अल्फा, और ये प्लस चार्ज नाइट्रोजन पर।
Alpha.
Yes sir.
नाइट्रोजन है तो वो होगा।
कोई डाउट? अब ये सारे हो गए, अब आगे बढ़ते हैं।